Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। गाइस, अगर आपने Smoothening, रिबॉन्डिंग या केराटिन करवाई है और करवाने के बाद आपके बहुत ही ज़्यादा hairfall हो रहा है, आप hairfall से परेशान हो चुके हैं, आपके बहुत ही ज़्यादा बाल झड़ रहे हैं, तो ये वीडियो ज़रूर देखें। इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ ऐसे टिप्स शेयर करूँगी जिससे 90% तक hairfall आपका ख़त्म हो जाएगा। तो गाइज़, वीडियो को ज़रूर देखें, लास्ट तक देखें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो चलिए गाइज़, बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस, जब हम Smoothening, रिबॉन्डिंग या केराटिन करवाते हैं तो उस टाइम तो हमारे बाल बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगते हैं, इतने सिल्की सॉफ्ट हो जाते हैं, बट कुछ दिन बाद ही हमें hairfall होने लग जाता है। सबके साथ ऐसा होता है, मैंने भी Smoothening करवाई है, मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ है कि hairfall बहुत ही ज़्यादा होने लग गया था। फिर मैंने बा-, अपने बालों की प्रॉपर केयर की है, जिससे कि मेरा 90% तक hairfall रुक चुका है। तो गाइज़, आप अपने hairfall को कैसे कम कर सकते हैं? सबसे पहले तो आपको अपने बालों की अच्छी केयर करनी है, अपने बालों का बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना है। अगर आपको hairfall हो रहा है और आप सीरम का यूज़ नहीं करते तो आप सीरम का यूज़ ज़रूर कीजिए। सबसे पहले आपको सीरम को अपने हाथों पर लेना है, अच्छी तरह से इसे, अ, हाथों पर रब करना है, फिर आपको इसे लेंथ पर लगाना है, देन आपको स्कैल्प पर लगाना है जितनी भी अमाउंट बच जाए, क्योंकि जब हम Smoothening करवाते हैं ना तो वो कुछ दिन के लिए हमें बालों पर ऑयल भी नहीं लगाना होता, इसीलिए आप सीरम का यूज़ ज़रूर करें। सीरम के यूज़ से आपके बालों में इंस्टेंट शाइन आएगी और आपके बालों में बिल्कुल भी टैंगल्स नहीं पड़ेंगे। जो भी थोड़े बहुत टैंगल्स होंगे वो सीरम के लगाने से ही ख़त्म हो जाएंगे, तो आपका hairfall नहीं होगा। तो सबसे पहले तो आपको सीरम का यूज़ करना है। गाइस, Smoothening करवाने के बाद आपको इस तरह से अपने बालों पर मसाज ज़रूर करनी है, चाहे कुछ देर के लिए। रात को सोने से पहले भी आपको इस तरह से मसाज करनी है, इससे आपका ब्लड सर्कुलेशन बिल्कुल ठीक रहेगा। इस तरह से मसाज कीजिए सिर्फ 2 से 4 मिनट के लिए, इससे आपके hairfall बहुत ज़्यादा कम होगा। hairfall की प्रॉब्लम सबके साथ होती है। जब मैंने Smoothening करवाई है तो मेरा इतना ज़्यादा hairfall होने लग गया कि मैं परेशान हो चुकी थी। फिर मुझे किसी ने बताया कि आप अपने बालों का ख़ास ध्यान रखें, अपने बालों पर ऑयलिंग करें, अच्छे वाले प्रोडक्ट का यूज़ करें तो आप hairfall से बच सकते हैं। जब hairfall होता है तो बहुत ही ज़्यादा दुख लगता है। गाइस, जब आप रात को सोते हैं ना तो आप सोते टाइम अपने बालों को इस तरह से रखें। जब आप Smoothening करवाते हैं तो अपने बालों को नीचे की तरफ लमका कर सोएं, इससे आपके बाल बिल्कुल भी नहीं टूटेंगे। और अच्छी तरह से कॉम्बिंग करने के बाद ही इस तरह से बालों को नीचे की तरफ लमका कर आपको सोना है।
गाइस, कुछ लोगों का सोचना है कि स्मूथनिंग करवाने के बाद हमें ऑयलिंग नहीं करनी चाहिए। बिल्कुल गलत आप सोचते हैं। जब हम स्मूथनिंग करवाते हैं, रिबॉन्डिंग या केराटिन करवाते हैं, सो तो सिर्फ कुछ दिन के लिए, मान लो सिर्फ पंद्रह से बीस दिन के लिए आपको अपने बालों पर ऑयल नहीं लगाना है। उसके बाद आप अपने बालों पर हल्के हाथों से ऑयल लगा सकते हैं। आपको बहुत ज़्यादा मसाज अपने बालों पर नहीं करनी है। आप कोई भी ऑयल का यूज़ कर सकते हो, कोकोनट ऑयल यूज़ कर सकते हो या फिर आप आंवला ऑयल यूज़ कर सकते हो, मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर सकते हो। हल्के हाथों से स्कैल्प पर और लेंथ पर ऑयल लगाना है। अगर आप ऑयलिंग छोड़ देंगे तो आपके hairfall की प्रॉब्लम बिल्कुल भी ख़त्म नहीं होगी, बल्कि आपके hairfall बहुत ही ज़्यादा होने लग जाएगा। इसीलिए आपको ऑयलिंग ज़रूर करनी है। ऑयलिंग को कभी भी आपको स्किप नहीं करना है। जो ऑयल आपको अच्छा लगता है वही ऑयल लगाइए। तो देखिए, इस तरह से मैंने स्कैल्प एंड लेंथ पर ऑयल लगाना स्टार्ट कर दिया था। कुछ दिन बाद ही फिर मेरा hairfall काफ़ी ज़्यादा कम हो गया था। बहुत ज़्यादा आपको हैवी हेयर ऑयलिंग नहीं करनी और मसाज भी नहीं करनी है। तो गाइज़, ऑयलिंग करने के बाद आप अपने बालों पर ब्रेड भी बना सकते हैं। मैंने स्मूथनिंग करवाई हुई है तो देखिए मैंने अपने बालों पर ऑयल लगाया है और मैंने ब्रेड बनाई है। आप अपनी ब्रेड को सोते टाइम लमका कर सो सकते हैं, आपके बालों को कोई भी नुकसान नहीं होगा। सिर्फ पंद्रह दिनों के लिए आपको अपने बालों पर ऑयल नहीं लगाना, आपको अपने बालों को कानों के पीछे नहीं करना, टाइट रबड़ बैंड वेयर नहीं करना, उससे बालों में बैंड पड़ेगा। अगर पंद्रह बीस दिन अपने बालों की अच्छी केयर कर लेंगे तो आपके बालों में कभी भी बैंड नहीं पड़ेगा। आप ऑयलिंग भी कर सकते हैं, ब्रेड भी बना सकते हैं। तो देखिए, थोड़ी सी ही मैंने ऑयलिंग की है। ऑयलिंग करने के बाद मैंने इस तरह से ब्रेड बना ली है। बहुत ज़्यादा मैंने टाइट ब्रेड नहीं बनाई है, लूज सी मैंने ब्रेड बनाई है। और रात को सोते टाइम मैं अपनी ब्रेड को नीचे की तरफ लमका कर सो जाऊंगी। गाइस, जब हम स्मूथनिंग, रिबॉन्डिंग या केराटिन करवाते हैं तो हमें अच्छे वाले प्रोडक्ट का यूज़ करना चाहिए। मास्क कभी भी स्किप मत कीजिए। मास्क के यूज़ से हमारे बाल बहुत ज़्यादा सॉफ्ट, सिल्की, शाइनी हो जाते हैं। बालों में टैंगल्स बिल्कुल भी नहीं पड़ते हैं। आप कोई भी अच्छा वाला मास्क यूज़ कर सकते हैं। आप चाहे बायोलाज, मैट्रिक्स, मिस केयर, कोई भी अच्छा मास्क ट्राई करके देखिए, इससे आपके बालों में hairfall कम होगा। तो गाइज़, शैम्पू, कंडीशनर भी आपको अच्छे वाले यूज़ करने चाहिए, प्रोफेशनल यूज़ करने चाहिए, क्योंकि स्मूथनिंग करवाने के बाद हमें जो नॉर्मल शैम्पू है क्लिनिक प्लस डव, वो हम यूज़ नहीं कर सकते हैं। मैं मैट्रिक्स और बायोलाज के प्रोडक्ट यूज़ करती हूँ, मुझे बहुत ही अच्छे वाले रिज़ल्ट इनके देखने को मिले हैं और मेरा hairfall काफ़ी ज़्यादा कम हो गया है।
गाइस, Smoothening करवाने के बाद अगर आपके hairfall बहुत ज़्यादा हो रहा है तो आप आंवला, शिकाकाई, रीठा पाउडर का यूज़ कर सकते हैं। दही में आपको ये तीनों पाउडर के एक एक चम्मच लेने हैं और इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना लेना है। देन आपको इसे अपने बालों पर लगाना है। थर्टी मिनट्स के लिए आपको इसे लगा रहने देना है। इससे भी आपका hairfall काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगा और आपके बालों को किसी भी तरह का कोई भी नुकसान नहीं होगा। आपके बाल बिल्कुल सॉफ्ट, सिल्की एंड स्ट्रेट रहेंगे। इसके बाद आपको हेयर वॉश कर लेना है। थर्टी मिनट्स के लिए आपको इसे लगा कर रखना है। बहुत ही अच्छा वाला पैक है, बिल्कुल नेचुरल पैक है, कोई भी केमिकल इसमें ऐड नहीं है। तो इस तरह से आपको अपने सारे बालों पर ये वाला पैक लगाना है। गाइस, जब आप शैम्पू यूज़ करते हैं तो आपको शैम्पू को पानी में मिक्स करके फिर यूज़ करना है। इससे जो भी थोड़े बहुत केमिकल होंगे शैम्पू में वो सारे ख़त्म हो जाएंगे। डायरेक्ट आप शैम्पू का यूज़ मत कीजिए। अगर आपने Smoothening, rebonding या केराटिन करवाई है, आपको इसी तरह से शैम्पू का यूज़ करना है। थोड़ा थोड़ा शैम्पू आपको सारे बालों में डालना है, फिर आपको अच्छी तरह से अपने बालों पर मसाज करनी है और उसके बाद आपको सारा शैम्पू बालों में से निकाल लेना है। इसके बाद आप कंडीशनर का यूज़ कीजिए। हफ्ते में एक बार या पंद्रह दिनों में एक बार आपको मास्क का यूज़ ज़रूर करना है। मास्क को भी आपको स्किप नहीं करना। अगर आप इन थोड़ी सी बातों का ध्यान रखेंगे तो आपके hairfall बिल्कुल भी नहीं होगा। उल्टा आपकी जो Smoothening है ना वो बहुत ही लंबे टाइम तक चलेगी। लंबे टाइम तक आपके बाल बिल्कुल सॉफ्ट, सिल्की, स्मूथ, स्ट्रेट रहेंगे। तो गाइस, शैम्पू बिल्कुल भी आपको बालों में नहीं रहने देना है। सारा शैम्पू बालों में से अच्छी तरह से निकल जाना चाहिए। इसके बाद कंडीशनर का यूज़ कीजिए। आप चाहे तो लॉरियल एक्सटेंसो केयर का शैम्पू भी यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज़, इन छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखकर आप hairfall को बिल्कुल ख़त्म कर सकते हैं। 90% तक hairfall आपका बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा और आपकी Smoothening, rebonding और केराटिन लंबे टाइम तक चलेगी। होप गाइज़ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.